नमस्कार, स्वागत है आपका Public Asia मीडिया में। मैं sports एडिटर शार्दुल शांडिल्य लेके चलता हूं आज आपको खास खबर की ओर। बात करते हैं badminton की। एशिया टीम चैंपियनशिप में चीन से दो तीन से मिली हार। प्रणय लक्ष्य की जीत के बावजूद दूसरे मैच में हारे स्टार badminton खिलाड़ी एच एस प्रणय और लक्ष्य सेन ने अपने एकल मुकाबले जीते, लेकिन चीन ने वापसी करते हुए दोनों युगल मुकाबले जीतकर स्कोर दो दो कर दिया। अंतिम मैच में राष्ट्रीय चैंपियनशिप चिराग सेन को वोंग जोंग जिन ने 15-21, 16-21 से हराया, जिससे भारत मुकाबला गवा बैठा। भारतीय पुरुष टीम को सात्विक सराइज रेंका रेड्डी और chiragshetty की स्टार युगल जोड़ी की काफी कमी खली, जिससे उन्हें बृहस्पतिवार को यहां badminton एशिया टीम चैंपियनशिप के ग्रुप मैच में चीन से दो तीन से हार का सामना करना पड़ा। सात्विक और चिराग को टीम प्रबंधन ने आराम दिया, क्योंकि भारत पहले ही बुधवार को हांगकांग पर चार एक की जीत से क्वार्टर फाइनल में जगह बना चुका था। दुनिया के सातवें नंबर के खिलाड़ी प्रणय ने दुनिया के सोलहवें नंबर के खिलाड़ी वैंग पर छह इक्कीस, इक्कीस अठारह, इक्कीस उन्नीस से जीत दर्ज कर भारत को एक जीरो से आगे कर दिया। पहले युगल में एम आर अर्जुन और ध्रुव कपिला एक गेम जीतने के बावजूद चेन वो योंग और लियू चिन से पंद्रह इक्कीस, इक्कीस उन्नीस, उन्नीस इक्कीस से पराजित हो गए। राष्ट्रमंडल खेलों के चैंपियन लक्ष्य सेन ने फिर लेई लॉन जी को 40 मिनट में इक्कीस ग्यारह, इक्कीस सोलह से हराकर भारत को वापसी कराई। सूरज गोवाला और पृथ्वी कृष्णमूर्ति रॉय की जोड़ी को दूसरे युगल में रेन जियांग यू और जी हाओ नान की जोड़ी ने तेरह इक्कीस, नौ इक्कीस से हार मिली, जिससे स्कोर लाइन दो दो हो गई। निर्णायक मैच में चिराग भारत के लिए मैच नहीं जीत सके। भारतीय महिला टीम ने मंगलवार को आमने सामने लीग मैच में चीन को तीन दो से हराकर उलटफेर किया था, जिससे उसमें ग्रुप में शीर्ष स्थान हासिल किया।